मैं Lohargal सूर्यमठ रामानुज संप्रदाय से महंत अवधेशाचार्य। Lohargal एक अति प्राचीनतम तीर्थ स्थल, जो कि धरती का पहला तीर्थ है, जो कि भगवान विष्णु का यहाँ पर मत्स्य अवतार लेकर के इस तीर्थ को आ, सभी देवी देवताओं से यह तीर्थ जुड़ा हुआ है। आज हम कलयुग की बात करते हैं, खाटू श्याम जी का शीश भी यहीं से गया हुआ है और काफ़ी प्राचीनतम तीर्थ है। इस तीर्थ की महिमा इतनी गूढ़ है कि हम पुराणों में उसका उल्लेख जगह जगह हम देखते हैं। पद्म पुराण में इसका उल्लेख आता है, मत्स्य अवतार का विवरण यहाँ पे आता है। भगवान विष्णु के द्वारा मत्स्य अवतार लिया गया है, भगवान परशुराम जी के द्वारा प्रायश्चित यज्ञ किया गया है। धरती पे जब पूरा बहत्तर किलोमीटर का जो अभी ये हमारी सूर्य क्षेत्र की चौबीस कोसी परिक्रमा लगने वाली है, इस परिक्रमा का मूल सार क्या है? मूल सार है कि इस पूरे बहत्तर किलोमीटर में सूर्य क्षेत्र में सभी श्रद्धालु भगवान सूर्य देव के यहाँ से सूर्य कुंड में स्नान करके सूर्य भगवान के दर्शन करके यात्रा शुरू करें और उसके बाद में यहाँ से किरोड़ी, शाकंभरी, टपकेश्वर, नागकुंड होते हुए शोभावती और सभी तीर्थों में एक खोरी कुंड और सात धाराएं हैं, सातों धाराओं में स्नान करें, दर्शन करें और वहाँ परिक्रमा में भगवान की परिक्रमा करते हुए इस सूर्य क्षेत्र की और पुनः सूर्य कुंड में आके और भगवान को प्रणाम निवेदित करके यहाँ से धन्यवाद ज्ञापित करके जाएं, तब यात्रा पूर्ण होती है। और स्टार्ट भी कुछ व्यक्तियों को मैं देखता हूँ बाहर से स्टार्ट कर देते हैं, लेकिन ये परिक्रमा सूर्य कुंड में स्नान करके यहीं से परिक्रमा चालू करनी चाहिए। भगवान सूर्य को प्रणाम करके इनसे निवेदन करके कि आपकी हम परिक्रमा करने जा रहे हैं, आप हमें इसका फल दें और निर्विघ्न यात्रा पूर्ण करवाएं। उसके बाद में वापस आके भगवान को धन्यवाद ज्ञापित करना चाहिए। स्नान करके भगवान के दर्शन करने के बाद ही यात्रा पूर्ण होती है। ये पूरा बहत्तर किलोमीटर का जो एरिया है, इसको भारतवर्ष की दूसरी सबसे बड़ी यात्रा मानी जाती है। ये एक तो चौरासी वर्ष की यात्रा है, चौरासी कोस की, और एक ये चौबीस कोस की हमारे Lohargal की सूर्य क्षेत्र की यात्रा है। इसको यात्रा को क्यों किया जाता है, इसका कारण क्या है? पहला धरती का भगवान विष्णु का सोलह कला अवतार भगवान विष्णु के हुए धरती पे से, उनमें से प्रथम अवतार भगवान ने लिया मत्स्य अवतार। मत्स्य अवतार भगवान ने क्यों लिया? ये पूरा जहाँ परिक्रमा क्षेत्र है, सूर्य क्षेत्र जिसको कहते हैं, इसमें पहले बहत्तर किलोमीटर में समुद्र था। समुद्र का बेटा था शंखासुर, जो असुर योनि में था और भगवान विष्णु की गद्दी पे बैठने के लिए उसने सनातन धर्म की चोरी की और सनातन धर्म की चोरी करके वेद पुराण उपनिषदों की चोरी करके इस जल में आके छुप गया, क्योंकि समुद्र का बेटा था। तो भगवान विष्णु ने उस समय मत्स्य अवतार धारण किया और शंखासुर का वध किया और वेदोद्धार किया। जब वेद निकाले जल से, सभी देवताओं के नाम से वेदों के नाम पढ़े और वेदों का उद्धार हुआ। भगवान ने जब उसका वध करने का निश्चय किया तो भगवान के श्री चरण पकड़ के वह बैठ गया। कहा प्रभु मैं तो मोक्ष चाहता ही नहीं, मैं तो आपके श्री चरणों में रहना चाहता हूँ। तो भगवान ने उसको अपनी पूजा में शंख के रूप में अपने यहाँ पर विराजमान कर लिया। तब से शंख से जो भगवान की आरती और जो भगवान का आ, सारा नित्य कर्म करते हैं उस शंख से होता है। उस समय से उसने भगवान के श्री चरणों को कबूला, भगवान के श्री चरणों में आके बैठ गया तो भगवान ने उसको विराजमान कर लिया। फिर भगवान विष्णु का जब मत्स्य अवतार हो गया तो जल इतना पवित्र हो गया कि दर्शन मात्र से, इस जल के दर्शन मात्र से मोक्ष हो जाया करती थी। तो सारे सृष्टि क्रम में बाधा पड़ने लगी। सभी देवी देवताओं को पता लगा कि यहाँ तो जो भी जीव प्राणी इस जल के ऊपर से विचरण करता है या दर्शन करता है बहत्तर किलोमीटर के सरोवर में, तो वह मोक्ष प्राप्त हो जाता है उसको। तो भगवान ने इस जल को ढकने का निश्चय किया। इसको उस समय कहते थे ब्रह्म क्षेत्र। ब्रह्म क्षेत्र में भगवान विष्णु का पद्म पुराण में उल्लेख आता है, ब्रह्म क्षेत्र में भगवान का मत्स्य अवतार ग्रहण किया गया था और ब्रह्म क्षेत्र में ही भगवान परशुराम जी ने प्रायश्चित यज्ञ किया था। तो प्रायश्चित यज्ञ का भी उल्लेख इसी जगह आता है। और यहाँ से चार जाति की उत्पत्ति है। जब इस जल को ढकने की बारी आई तो इसको बड़ी चीज़ की आवश्यकता पड़ी। भगवान ने जब देखा कि कौन सी ऐसी वस्तु है जिससे इसको ढका जाए, क्योंकि बड़ा बहत्तर किलोमीटर का सरोवर था, तो माल और केतु ये दो भाई हैं, सुमेरु पर्वत के पोते और दोते। ये दोनों जो भाई थे ये तपस्या कर रहे थे उस समय कि हमारी कहीं आरती में नाम आए, ऐसी उनका मनोरथ सिद्ध करना था, उनको भगवान को उनको आशीर्वाद भी देना था। तो भगवान विष्णु ने उस समय इन दोनों को पर्वतों को आदेश दिया कि जाके इस बहत्तर किलोमीटर के सरोवर को, ब्रह्म क्षेत्र को आच्छादित कर दो, ढक दो इसको। तो दोनों पर्वत उड़ते हुए आए। पहले पर्वतों के पंख हुआ करते थे, दोनों पर्वत उड़ते हुए आए, इस जल के ऊपर विराजमान हो गए। दोनों भाइयों का मनोरथ भी सिद्ध हुआ और इस जल को ढका गया। अब जैसे ही दबाव पड़ा जल के ऊपर, सात धाराओं में जलधारा निकल पड़ी। पहली धारा Lohargal, जिसका नाम नहीं था पहले पूर्व में, दूसरी किरोड़ी, तीसरी शाकंभरी, नागकुंड, टपकेश्वर, शोभावती और खोरीकुंड, ऐसे करके ये सातों जलधाराओं का प्रादुर्भाव हो गया। फिर भगवान की चिंता सताई सभी देवताओं ने भगवान को कहा कि प्रभु ये तो पुनः जलधाराएं निकल पड़ी है। तब भगवान की भविष्यवाणी हुई। भगवान ने कहा ये कालांतर तक जलधाराएं ऐसे ही बहेगी, लेकिन इन जलधाराओं का स्मरण कलयुग में जाके लोगों को होगा। ये कलयुग का एकमात्र तीर्थ होगा जो पापों से मुक्ति दिलाने में सार्थक होगा। सारे तीर्थों में कहीं ना कहीं पाप क्रम बढ़ जाएगा तो वे नश्वर हो जाएंगे, लेकिन ये तीर्थ ऐसा होगा कि कलयुग से अगर किसी को मोक्ष की प्राप्ति करानी है, किसी को भगवान के श्री चरणों की ओर जाना है, अपने पापों से मुक्ति चाहिए, तो इस तीर्थ में आके लोग बाग स्मरण करेंगे। और ये कलयुग तक, जब तक कलयुग अपनी चरम सीमा पे नहीं आता है, जब तक ये लोप रहेगा, छुपा हुआ रहेगा। तो आज इसका पंद्रह साल में लोगों को पता लगा, उससे पहले ये तीर्थ लोप था, धरती का पहला तीर्थ था लेकिन छुपा हुआ था, लोगों तक इसकी महत्वता ये पता नहीं थी। अब धीरे धीरे इसका प्रचार प्रसार बढ़ा है और आज मेले में हमारे श्रद्धालु जो हैं पंद्रह से बीस लाख यात्री परिक्रमा में आते हैं और आठे दिन भी यात्री यहाँ पे भगवान सूर्य नारायण के दर्शन करने और रविवार को विशेष सूर्य की आराधना करने यहाँ जरूर पधारते हैं। यहाँ इस जगह से ही भगवान परशुराम जी ने प्रायश्चित यज्ञ किया। जो वर्तमान जो सूर्य कुंड है नीचे, उस सूर्य कुंड को भगवान परशुराम जी ने 21 बार है है वंश के क्षत्रियों का मान मर्दन करने का उनको जो दोष लगा, उस दोष के लिए उन्होंने प्रायश्चित यज्ञ करने का निश्चय किया। क्योंकि धरती पर अगर हम हमारे काल सर्प दोष या किसी प्रकार की पूजा का अगर हम कोई जगह देखते हैं तो सबसे उपयुक्त जगह होती है तीर्थ। तीर्थ तीर्थ में जाके अगर आप कोई पूजा करते हो, कोई भगवान के देवस्थान पे जाके पूजा करते हो, तो उसका कई गुना फल बढ़ जाता है। तो भगवान परशुराम जी ने भी जब धरती पे आवेश अवतार लिया और 21 बार है है वंश के क्षत्रियों का मानमर्दन हुआ, तब उन्होंने देखा कि मैं जो मेरे हाथ से जो दोष कर्म हो गया इसका मैं क्या निवारण करूं। धरती पर जो भी आता है उसको नवग्रह जरूर लग जाते हैं और भगवान सूर्य नारायण नवग्रहों के प्रधान देवता यहाँ पर विराजमान हैं। तो भगवान ने तय किया कि क्षत्रिय के समाज के कुल देवता भगवान सूर्य नारायण हैं और नवग्रहों के स्वामी सूर्य हैं और यज्ञ में भी सूर्य का सबसे बड़ा भाग होता है, तो सूर्य के बगैर यज्ञ संपन्न नहीं हो सकता, कोई भी कार्य संपन्न नहीं हो सकता। तो भगवान सूर्य को उन्होंने आह्वान किया और जो नीचे सूर्य कुंड है उतना का बड़ा, इतना इतना का इतना बड़ा उन्होंने यज्ञ स्थल बनाया, स्वर्ण गठित यज्ञवेदी बनाई, सौ योजन जितनी बड़ी और सौ हाथ जितनी बड़ी यज्ञवेदी बना के पूर्व दिशा में भगवान सूर्य को स्थापित किया, बुलाया, उनको आह्वान किया कि प्रभु आप आइए और मेरा यज्ञ का भाग ग्रहण कीजिए, यज्ञ में आप अपने पूर्व दिशा का जो स्थान है वो ग्रहण कीजिए। तो भगवान सूर्य नारायण रूप में आकर के और भगवान परशुराम जी का उन्होंने यज्ञ पूर्ण करवाया। और यज्ञ पूर्ण होने के बाद में यहाँ से खंडवाइन ब्राह्मणों की उत्पत्ति हुई, खंडेलवाल ब्राह्मणों की उत्पत्ति हुई इस यज्ञ वेदी से। यज्ञ वेदी के साढ़े उनचास टुकड़े किए गए, सात सात टुकड़े के कोण के उन्होंने परशुराम जी ने किए। उन टुकड़ों को या मधुछंदादि ऋषियों की सौ संतानों में से पचास संतानें कंदराओं में रहा करती थी, उनको बुला करके उन ऋषियों को उन्होंने निवेदन किया कि मेरा यज्ञ का भाग ग्रहण करें, मेरा यज्ञ तब पूर्ण होगा जब एक ब्राह्मण को मैं दान दे पाऊंगा। तो उन्होंने अपने ऋषियों को बुलाकर उन्होंने अपने टुकड़ों को जब उनचास टुकड़ों को दान में दिया तो वह यज्ञ उनका पूर्ण हुआ। एक ऋषि बच गए तो उन्होंने पचास ऋषि रहा करते थे, उनमें से एक ऋषि बचे तो उनको उन्होंने उन टुकड़ों को करते हुए जो कर्ण जड़े उनको उन्होंने उनको दान में दिया इकट्ठा करके, तो आधा टुकड़ा उनको मिला। और उन्होंने उन, उस दिन उनको निवेदन किया कि आज से आप भगवान माता की जितने भी मंदिर हैं उनमें आराधना आप लोग करेंगे तो आपका ये आधा टुकड़ा हमारा जो है वो पूर्ण हो जाएगा, पूरा हो जाएगा। तो आज से आप माता के मंदिरों में पूजा अर्चना का काम ये सुंदरिया गोत के ऋषि जो है वो किया करते थे। और फिर भगवान परशुराम जी का कार्य पूर्ण हुआ। परशुराम जी के बाद में जब भगवान सूर्य यहाँ धरती पे आए थे तो उनको स्थान बड़ा रमणीय लगा, तो उन्होंने भगवान विष्णु की आराधना करके इस स्थान को वरदान में प्राप्त किया और यहाँ पर सपत्नीक निवास स्थान के रूप में बना के यहाँ रहने लग गए। भगवान विष्णु ने इनको इस स्थान को वरदान में दिया, तब इसका नाम पड़ा सूर्य क्षेत्र। पहले इसको ब्रह्म क्षेत्र कहा जाता था, फिर इसको सूर्य क्षेत्र कहने लगे। सूर्य क्षेत्र स्थित Lohargal धाम के नाम से इसको आज जानते हैं लोग बाग। Lohargal नाम पड़ा पांडवों के आने के बाद। पांडव यहाँ दो दफा आए। पांडव भी छः हज़ार साल पहले जब इस महाभारत का उल्लेख आता है उस समय पांडव यहाँ पे आए। उससे पहले एक बार अज्ञातवास में पांडव यहाँ पे आए। अज्ञातवास में जब पांडवों को कीचक का उन्होंने विराटनगर में वध किया, तब कौरवों को पता लग गया कि कीचक मारा गया है, तो वह उनको ढूंढते हुए विराटनगर पहुंचने लगे। उससे पहले पांडव यहाँ पे आके और सूर्य मंदिर के पीछे जो भीमकुंड है उसके पास में भीम गुफा है, वहाँ पे उन्होंने छुप करके अपना पूरा समय पूरा किया। लास्ट का जो पाँच दिन का समय था बचा हुआ वो पूरा किया अज्ञातवास का। और अज्ञातवास का समय पूरा होने के उपरांत में उनको उन्होंने निवेदन किया कि आप सोमवती अमावस्या जो आज सौ सौ साल में एक बार आया करती थी, वह आज साल में चार बार भी सोमवती अमावस्या आ जाती है। तो सोमवती अमावस्या को यहाँ पे उन्होंने श्राप दिया कि आप कलयुग में बार बार आएंगी, आपकी इतनी महत्वता जो है आज वो कम हो जाएगी और आपका कोई भी इंतजार नहीं करेगा, आपको साल में चार बार आना पड़ेगा। तो साल में चार या पाँच बार आज सोमवती अमावस्या आती है उन्हीं के श्राप से शापित होकर के, वरना सौ साल में एक बार आया करती थी सोमवती अमावस्या। और बहुत सौभाग्यशाली अपने आप को मानते हैं लोग बाग सोमवती अमावस्या पे इस तीर्थ के दर्शन करना, स्नान करना, भगवान सूर्य को प्रणाम करना यहाँ करके तो अपनी यात्रा पूर्ण होती है। इस बार भी मेले में सोमवती अमावस्या है, इसलिए लाखों श्रद्धालु इस मेले में आएंगे। और मैं भगवान से कामना करूंगा कि सबकी रक्षा करें, सबको सुरक्षा प्रदान करें और सभी यात्री इस ओर ध्यान दें। इस तीर्थ को सभी का तीर्थ है, तो इसको सही ढंग से यहाँ आकर के यात्रा का तरीके से यहाँ सूर्य भगवान को प्रणाम करें, सूर्य कुंड में स्नान करें और सूर्य भगवान से अनुमति लेकर यात्रा चालू करें और पुनः यहाँ पर आकर सूर्य कुंड में स्नान करके भगवान सूर्य को प्रणाम करके यात्रा को पूर्ण करें। भगवान आपके सभी के सूर्य मंगल करें, सूर्य उच्च के करें। इसके बाद में धरती पर पांडव दोबारा आगमन हुआ पांडवों का। पांडव जब भाइयों को ख़त्म किया उन्होंने, गोत्र हत्या का पाप लगा उनको युद्ध में, तब कौरवों को जब उन्होंने ख़त्म किया तो उनको दोष लगा गोत्र हत्या का। उस गोत्र हत्या के पाप के प्रायश्चित के लिए भगवान श्री कृष्ण ने उनको कहा कि आप लोग तीर्थाटन करें, तीर्थ यात्रा करें, क्योंकि आपको स्वर्ग का द्वार खुला नहीं मिलेगा, आप लोगों ने अपने गोद के भाइयों को ख़त्म किया है। तो उन्होंने कहा क्या करें, बोले तीर्थाटन करिए, तीर्थाटन करने से ही आपका पाप दोष खत्म होगा। धरती पर तीर्थाटन करने से ही यात्राएं पूर्ण होती है, तीर्थाटन करने से ही तीर्थ में जाने से दोष खत्म हो जाता है। तो ये इस तीर्थ में पांडवों का आगमन हुआ। उससे पहले पूरे भारतवर्ष में और कहीं और भी विदेशों में भी कहीं आसपास के तीर्थों पे गए हुए हैं, लेकिन उनके कहीं पाप खत्म नहीं हुए। यहाँ पे आके इस सूर्य क्षेत्र नामक स्थान पे आके जब उन्होंने अपने अस्त्रों को भीमकुंड में समर्पित किया तो वह द्रवीभूत हो गए, गल गए। गलने से इसका नाम Lohargal पड़ा। लोहे के अर्गला स्वरूप पापों का निवारण करने वाला तीर्थ ये Lohargal कहलाता है, क्योंकि पूरे विश्व में, पूरे भारतवर्ष में कहीं उनके अस्त्र शस्त्र नहीं गले। और भगवान परशुराम जो स्वयं एक देवता हैं, छठे के अवतार हैं, उनका भी दोषकर्म यहीं खत्म हुआ। तो आप सोचिए कि इससे बड़ा तीर्थ कौन सा हुआ धरती पर। आज हम खाटू श्याम जी को इतना बड़ा मानते हैं। खाटू श्याम जी बर्बरीक के शीश की पूजा होती है, आज पूरा विश्व उनको मान रहा है। मैं आपको अवगत करा दूं, खाटू श्याम जी जो कि एक बर्बरीक के एक शीश के दानी जिनको कहा गया है, उनको भगवान सूर्य ने दिव्य चाक्षु प्रदान किया और उनका शीश इसी सूर्य मंदिर के पीछे सबसे ऊंची चोटी पे अरावली पर श्रृंखला पे रखा गया, जिसको हम माल और केतु के नाम से इस पर्वत को जानते हैं। ये दोनों भाई अलग अलग हैं, दोनों एक माल एक केतु है, उसके उस पे रखा गया। और यहाँ से ये शीश जो है, उन्होंने युद्ध देखा, भगवान सूर्य ने उनको दिव्य चाक्षु दिए युद्ध देखने के लिए। बाई ईयर जो यहाँ से सवा सौ किलोमीटर रेंज है अपने कुरुक्षेत्र की, और यहाँ से उन्होंने युद्ध देखा। युद्ध देख के भीमकुंड से होते हुए वह यहाँ से खाटू श्याम जाके और नदी में प्रवाह होके वहाँ निकले और वहाँ का नाम पड़ा खाटू श्याम। और आज उनकी वहाँ खाटू श्याम जी के नाम से बड़ी स्थापना है, बड़ी पूजा होती है। और मंगल पाठ जो ज्योति मंगल पाठ खाटू श्याम जी का आता है, उसमें भी लास्ट के दो तीन पैराग्राफों में लिखा गया है, लोहागर सायो बाबू श्याम। तो ये वो उल्लेख है, वो स्थान है जो धरती का सर्वप्रथम तीर्थ है। सर्वप्रथम जो सूर्य नारायण भगवान हमारे बालाजी महाराज के भी गुरु हैं, हमारे सालासर बालाजी महाराज भी हैं, वो एक बहुत बड़ा शक्तिपीठ है, वहाँ के भी गुरु सूर्य भगवान हैं। और यहाँ भगवान सूर्य नारायण रूप में अपनी पत्नी के साथ, छाया देवी के साथ विराजमान रहते हैं। सदा भगवान अपने भक्तों पे कृपा करते हैं। और मैं इस Lohargal रामानुज संप्रदाय की जगतगुरु पीठ पे वर्तमान यहाँ पीठासीन हूँ। मैं प्रधान सेवक के रूप में यहाँ आप लोगों के लिए विराजमान हूँ। मैं पुनः आप लोगों को साधुवाद देता हूँ, सभी सनातनियों को। आप लोग सब सनातन धर्म के अंदर धरती पे इन तीर्थों में जाएं, सनातन की रक्षा करें, घरों में बच्चों को अपने मार्गदर्शित करें, यहाँ पे हनुमान चालीसा का पाठ किया करें, मंगलवार शनिवार कम से कम भगवान की भक्ति सब सामूहिक बैठ के किया करो, जिससे सनातन जीवित रहे। जय सिया राम, जय श्री नारायण, जय हो Lohargal धाम की। एक पुनः एक सूचना और दे दूं आपको, यहाँ से चार जातियों की उत्पत्ति है, जिसमें से प्रथमतः महे यहाँ से मीना समाज की उत्पत्ति हुई। जब मीन अवतार हुआ, मीना अवतार भगवान का मत्स्य अवतार लिया गया, उसके बाद में खंडेलवाल ब्राह्मणों की उत्पत्ति हुई, खंडेलवाल वैश्यों की यहाँ से उत्पत्ति हुई, और यहाँ से महेश्वरी समाज जो आज सब जगह सक्षम है अपने रूप में, महेश्वरी समाज की उत्पत्ति भी यहीं से हुई। उनके कुल देवता भगवान सूर्यदेव यहाँ विराजमान है और ये स्थान बड़ा रमणीय और तीर्थों का गुरु के रूप में यहाँ पे विराजमान है। हम दो ही तीर्थों का नाम स्मरण करते हैं साधु संत, एक तो तीर्थों के राजा पुष्कर हैं और तीर्थ गुरु Lohargal धाम है, क्योंकि ये धरती का पहला तीर्थ है और जो है इस तीर्थ की महिमा विश्व में फैले, ये आपके टीवी चैनलों के माध्यम से मैं आप सबको निवेदन करता हूँ। इसकी सभी जगह आप ये पहुँचाएँ, इसकी महिमा पहुँचाएँ, ताकि लोगों को इस कलयुग में एक मार्ग जो ये है बचा हुआ, इसका प्रशस्त पर चलने का मार्ग प्रदान हो, दर्शन करने का अवसर प्रदान हो। धन्यवाद। जय श्री राम, जय श्री नारायण।